लौशकर जी, मेरा नाम जज चावला है, मैं रजिंदरा पार रजिंदर नगर में रहता हूँ, कुछ समय पहले न मेरी जीब के नीचे एक छाला हो गया था, मैंने इदर उदर से कफी लाज करा है बर मुझे कोई ऐसा ठीक नहीं हुआ, फिर मुझे किसी ने सला दी कि आप ए ने मुझे बाइपसी की सला दी, बाइपसी कराने के बाद मुझे पता चला कि मुझे कैंसर है, फिर डॉक्टर ने बोला कि इसकी एक एमरे करानी पड़ेगी, एमरे से पूरी, एक्चुली स्टेशन पता चलेगी कि किस स्टेज पर कैंसर है, कैसा कैंसर है, मेरी एमरे थोड़ा सोचने का टाइम दीजिए मैंने फिर घरा के काफी लोगों से रिष्टेदारों से सला करी, किसी ने का कि इसका आजिवेधिक भी इलाज है, किसी ने का इसका हमेधिक इलाज है पर मैंने कुछ समय बाद डिसाइड किया कि नहीं, मैं डॉक्टर संगीद अगरवाल से इसका उपरेशन ही कराऊंगा डॉक्टर साब ने मेरा उपरेशन किया, आज लगबग दो साल हो चुके है मैं बिलकुल नॉर्मल लाइफ है मेरी बिलकुल रुटीन का जो उपरेशन से पहले काता था, वो मैं आज काता हूँ किसी किसम की मुझे कोई परेशनी नहीं हुई, ना उपरेशन के बाद कोई हुआ है, मैं बिलकुल ठीक हूँ, मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ डॉक्टर संगीद अगरवाल का जिनोंने टाइम से आके मुझे इतनी बड़ी विमारी से बचा ली है मेरा सभी अपने भाई बंदू से, यारो दोस्त वसी, यही निवेदना कि अगर कभी फ्यूचर में कभी ऐसी कोई चीज नजराती है, कुछ हाला ऐसा नजराता है, किसी किसम का ऐसे लगता है, आप सीधे बिना कोई देरी किये हुए डॉक्टर संगीद अगरवाल जो कि गंगराराम होस्पिटल में है इमीडियेट कॉंटेट करो मैं डॉक्ट साब का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने इतनी बड़ी विमारी को एक छोटी सी सर्जरी में तब्दिल कर दिया धन्यवाद